डाकू ने ली सीख। कुछ दिन बीत जाने के बाद डाकू फिर से योगी से मिलने जाता है। डाकू योगी से बोलता है, मैंने अपने जीवन में अभी तक बहुत पाप किए हैं, बहुत लोगों को लूटा है और मार डाला, लेकिन आपने मुझे और ज़्यादा पाप करने से बचा लिया। जब से मैंने अष्टांग योग के नियमों का पालन किया है, तब से मैंने चोरी करना, राहगीरों को लूटना व मारना और गाँव वालों को सताना छोड़ दिया है और अच्छाई के मार्ग पर चलने लगा हूँ। जब से मैंने बुरे कर्म और चोरी लूटपाट करना छोड़ा है, तब से जो आनंद, संतोष व खुशी मुझे प्राप्त हुई है, ये एहसास लोगों को मार के और चोरी करके पहले कभी नहीं हुआ था। मैंने अपने आप से प्रतिज्ञा ली है कि मैं अब किसी को नहीं सताऊंगा, सबकी मदद करूंगा। मेरी वजह से दुनिया में अब किसी इंसान व जानवर को कोई परेशानी नहीं होगी। अभी तक जो भी धन चोरी व लूटपाट से मैंने इकट्ठा किया था, अब से मैं वह ज़रूरतमंदों में बांट दूंगा और सभी गांव वालों से माफ़ी मांगकर उनसे लूटा हुआ धन उन्हें वापस कर दूंगा और गांव वालों से वादा करूंगा कि अब मेरी वजह से गांव के किसी भी इंसान व पशु पक्षी को परेशानी नहीं होगी। और मैं गांव के सभी लोगों को समझाऊंगा कि योग के माध्यम से मैंने अपने जीवन में जो जो सुधार लाए हैं, ठीक उसी तरह आप भी अपने अंदर के शत्रु व शैतान को मारकर एक अच्छा इंसान बन समाज का, मानवता का और सृष्टि का उद्धार कर सकते हो। किसी भी वस्तु, रुपया, पैसा आदि का संग्रह नहीं करना चाहिए। मेरे धन इकट्ठा करने का कोई अर्थ नहीं है। मेरे बच्चे होनहार होंगे तो खुद से मेहनत कर धन कमा एक अच्छा जीवन यापन कर समाज का जिम्मेदार नागरिक बनेंगे। और अगर मेरे बच्चे सही ना हुए तो उनके लिए कितना भी धन, जायदाद व संपत्ति छोड़ जाओ, वो सब बर्बाद कर देंगे और खुद के साथ साथ अपने परिवार व समाज के ऊपर बोझ बन जाएंगे। इसलिए मैं अब अपने बच्चों को योग के माध्यम से सही राह दिखाऊंगा, जिससे वो अपने जीवन में सच्चाई के मार्ग पर चल के अपना सफल जीवन बिता सकें और समाज के उद्धार में सहयोग दें। डाकू की बातें सुनकर योगी जी बोले, यदि व्यक्ति अपने अंदर के शैतान को वश में करके योग के नियमों का पालन, ईश्वर का ध्यान, हृदय में दया और मेहनत से प्राप्त वस्तु में सच्चा संतोष व सुख प्राप्त हो, तो वह अपना मानसिक और शारीरिक जीवन सुखद व खुशी से व्यतीत कर सकता है। कितनी भी महान वस्तु या कितना भी महान विचार हो, लेकिन आपकी आत्मा से ज़्यादा कुछ भी महान नहीं हो सकता। और अपनी आत्मा को महान बनाने के लिए आपको योग का मार्ग अपनाना होगा। अब यहाँ मेरा काम खत्म होता है। अब हमेशा की तरह बार बार तुम्हें मेरे पास नहीं आना पड़ेगा और मैं उम्मीद करता हूँ तुम्हारे द्वारा ली गई प्रतिज्ञा सफल हो। अंत में डाकू योगी को कुछ पत्ते भेंट करते हुए कहता है, महाराज, मेरे पास प्रकृति के अलावा कुछ नहीं है आपको भेंट करने को। और डाकू प्रणाम करता है और वहाँ से जाने की आज्ञा मांगकर डाकू गांव की तरफ चला जाता है।